नमस्कार, Channel1 पे आपका स्वागत है। मैं हूं सुरिंदर शर्मा और जैसा कि हम इस वक्त देख रहे हैं, संसदीय चुनावों की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा उतार चढ़ाव हो रहे हैं, गहमा गहमी है राजनीतिक दलों में। लेकिन Jammu कश्मीर की सियासत में अक्सर ऐसा देखा गया है कि कई सारे जो डेवलपमेंट्स हैं वो एक कंटिन्यूस प्रोसेस में रहते हैं। खास करके कश्मीर की बात करें तो कश्मीर की राजनीति में एक और जो डेवलपमेंट हुआ है, एक नई पार्टी, एक नया चेहरा जो है वो सामने आया है शाह फैज़ल के रूप में, फॉर्मर आईएएस टॉपर और Jammu कश्मीर पीपल्स मूवमेंट के नाम से उन्होंने जो राजनीतिक संगठन खड़ा किया है वो इस समय हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे हम बात करेंगे कि Jammu कश्मीर के हालात को लेकर, ख़ास करके कश्मीर में जो एक पॉलिटिकल एरा अब तक चला है उसको वो किस तरह से देख रहे हैं और किस तरह से Jammu कश्मीर पीपल्स मूवमेंट जो है वो एक नया फार्मूला लेकर लोगों के बीच Jammu कश्मीर में और ख़ास करके कश्मीर में अपना आधार बना पाएगी। क्या विजन है, क्या फार्मूला है जिसको देखते हुए उन्हें लगता है कि उनका एक विकल्प हो सकता है, Jammu कश्मीर पीपल्स मूवमेंट एक विकल्प हो सकता है एक नए विजन के साथ। शाह फैज़ल जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। क्या, क्या माना जाए, अब तक कई सारे पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं Jammu कश्मीर में जो एक्टिव हैं। कश्मीर की पॉलिटिक्स की बात करें, नेशनल कॉन्फ्रेंस है, PDP है, अभी सज्जाद लोन ने अपनी पार्टी खड़ी की है, आपने एक नया पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन खड़ा किया है, तो क्या लगता है कि आपके पास अलग क्या है जो उन राजनीतिक दलों के पास नहीं है, इसलिए शाह फैज़ल के साथ लोग जुड़ना चाहेंगे?
देखिए, पहली बात तो मुझे लगता है ये कहना गलत होगा कि हम कोई कश्मीर बेस्ड पॉलिटिक्स में आए हैं या ये कश्मीर की राजनीति में एक नया एक पड़ाव है। हम यहाँ पे पहला जो काम करने आए हैं वो ये है कि हम पूरी रियासत जो है हमारी, इसके जो पांचों रीजन्स हैं, Jammu है, कश्मीर है, लद्दाख है, पीर पंचाल है, चिनाब वैली है, हम बिलीव करते हैं कि इन तीनों रीजन्स के लोगों को मिलाना सबसे बड़ा ज़रूरी काम है हमारे लिए। हमारी पॉलिटिक्स का जो सबसे पहला सिद्धांत है वो भाईचारा है, वो बराबरी है कि सब इक्वल हैं और सबके बीच में ब्रदरहुड कायम करना हमारा काम है, नंबर वन। नंबर सेकंड, जो भी हमारी पॉलिटिक्स के साथ जुड़ रहे हैं वो सब लोग कुछ ना कुछ छोड़ के आए हैं। मैं ऑफिसरी छोड़ के आया हूँ, कोई प्रोफेसरी छोड़ के आ रहा है, कोई डॉक्टरी छोड़ के आ रहा है, कोई दूसरी पार्टीज़ का मैंडेट छोड़ के आ रहा है। लोग Power के पीछे नहीं आ रहे हैं। हम लोग इस रियासत में गुड गवर्नेंस देने के लिए, करप्शन का ख़ात्मा करने के लिए आए हैं और कुछ छोड़ के आए हैं। मुझे लगता है सबसे यूनिक चीज़ हमारी पार्टी की वो है।
आपने कहा कि Jammu कश्मीर को एक रखना चाहते हैं, लेकिन अलग करने का बीज तो आप खुद ही डाल रहे हैं। आप कह रहे हैं कि पांच रीजन है, Jammu कश्मीर के तीन रीजन है, पीर पंचाल को अलग रीजन देना और दूसरा अलग रीजन देना, वो तो उस, उसकी सियासत, उसकी पॉलिटिक्स तो PDP भी कर रही है, नेशनल कॉन्फ्रेंस भी कर रही है और आप भी उसी राजनीति में शामिल हो रहे हैं।
देखिए, एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन्स होना कोई मुश्किल बात नहीं है। हम जब तहसील बनाते हैं, हम जब District बनाते हैं, हम कॉन्स्टिट्यूएंसीज अलग ढूंढ रहे हैं, इसी तरह से अलग रीजन्स भी हो सकते हैं या अलग डिविजन्स हो सकते हैं।
जोग्राफी हिसाब से आप जब देखते हैं, डोडा जाना बड़ा मुश्किल है। डोडा के बंदे को यहाँ पे डॉक्टर की डॉक्टर के पास आना, यहाँ पे डीसी साहब के पास आना, यहाँ पे डिविजनल कमिश्नर के पास आना बड़ा मुश्किल है। ये एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन्स है। हम बिलीव करते हैं कि रीजन्स को आप ऑटोनॉमी दे दीजिए, उनको थोड़ी सी फ्रीडम दे दीजिए कि वो लोकल डिसीजन मेकिंग करें, लेकिन जो हमारी स्टेट की ओवरऑल इंटेग्रिटी है उस पर हम बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। हमारा मानना है कि ये जो सारे रीजन्स हैं ये एक हैं, इनको आप एडमिनिस्ट्रेटिव सतह पे, इनको काम करने की डेवलपमेंटल सतह पे थोड़ा आज़ादी होनी चाहिए, ताकि वहाँ से जो फाइलें हैं वो सेक्रेटेरिएट ना हर बार आएँ। लेकिन उसके साथ साथ कोई विभाजन, जो लोग विभाजन की बात करते हैं यहाँ पे रीजन की बेसिस पे, रिलीजन की बेसिस पे, फंडामेंटली हमारी पॉलिटिक्स उस विभाजन वाली पॉलिटिक्स के ख़िलाफ़ है। हम रीजन्स को और रिलीजन्स को जोड़ेंगे।
नहीं, इसको देखिए दूसरे तरीके से भी कहा जा सकता है कि ऑटोनमस एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स दे दी जाए, लेकिन आप सीधा रीजन की बात करते हैं तो वो तो सीधा मैसेज आता है कि आपकी थ्योरी भी अलग है।
जी देखिए, रीजन का मतलब है टेरिटोरियल और ज्योग्राफिक रीजन। अगर आप डोडा चिनाब वैली को देखेंगे, ये एक दरिया के आसपास का रीजन है जिसको हम चिनाब कहते हैं। पीर पंजाल अपना एक ज्योग्राफी अंदाज से अलग चीज़ है। Jammu की तवी दरिया के आसपास की अपनी एक सभ्यता है। लद्दाख अपने आप में एक अलग चीज़ है। कश्मीर का अपना एक झेलम के आसपास का एक अपनी सभ्यता डेवलप हुई है। आप कश्मीर के लोग को बोलेंगे यहाँ पे आ जाओ, डोडा वाले को बोलोगे चलो भाई आपकी फ़ाइल के लिए सेक्रेटेरिएट यहाँ आना है। मुझे लगता है ये कोई ईगो की बात नहीं होनी चाहिए, ये बराबरी की बात होनी चाहिए। बहुत सिंपल सी बात है। अगर हम तहसील देने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, District देने में कोई प्रॉब्लम नहीं, हमें डिवीज़न देने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं।
क्या क्या यही बात आप कश्मीर को लेकर भी कहेंगे, रीजन बिटवीन द रीजन जो है वो खड़े किए जाए? क्योंकि Jammu की तो बात हो रही है कि पीर पंजाल को भी अलग दिया जाए और चीज़ें हैं, तो कश्मीर में भी तो इस तरह की आवाज़ें उठती हैं, तो वहाँ पे भी आप रीजनल फार्मूला लेकर चल रहे हैं क्या?
देखिए, कश्मीर इस वक्त ये जो लद्दाख डिवीज़न था ये कश्मीर से काटा गया है, ये Jammu से नहीं काटा गया।
नहीं, वो तो लद्दाख के लोग मांग कर रहे थे ना, इसलिए दिया गया। जी
मगर काटा ये कश्मीर से गया। आपने कभी कश्मीर में नहीं देखा होगा कि शोर मचा कि आप लद्दाखियों को क्यों सेपरेट।
नहीं, इसका विरोध किया जा रहा था, बिल्कुल आपने नहीं किया होगा ना, दूसरे राजनीतिक दलों ने किया।
नहीं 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 जी, हमने नहीं किया। हम हम विरोध की राय, देखिए लद्दाखियों का राइट बनता है, उनको अलग डिवीज़न मिलना चाहिए। जिन लोगों ने इसके खिलाफ विरोध किया कि ये कश्मीर से अलग क्यों हो रहे हैं, हम उसको नहीं मानते हैं, क्योंकि ये एक एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीज़न है। उनका ऑफिस, उनका, उनकी फाइलें क्यों आएंगी कश्मीर वहाँ से, जहाँ पे छः महीने आपको बंद रहता है।
नहीं, मेरा सवाल ये था कि डोडा वाले की फाइलें Jammu नहीं आएंगी तो उड़ी वाले की फाइलें कश्मीर में श्रीनगर में क्यों आएंगी?
जी
तो वहाँ भी आप एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स की बात करिए ना, वहाँ भी आप एडमिनिस्ट्रेटिव ऑटोनॉमी की बात करिए, वहाँ आप वो फार्मूला नहीं लागू कर रहे हैं, लेकिन Jammu रीजन में पीर पंजाल और दूसरी चीज़ों को आप लागू कर रहे हैं।
जी देखिए,
तो ये एक सेट माइंडसेट, एक सेट थ्योरी, उसके पीछे एक पॉलिटिकल माइंडसेट है।
बिल्कुल नहीं,
ये ये ऐसे नहीं कहा जाता कि सिर्फ हम ऑटोनमस एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट की बात कर रहे हैं तो सिर्फ वो एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट तक सीमित है, उसके पीछे एक पॉलिटिकल थ्योरी, एक पॉलिटिकल माइंडसेट है जो आप Jammu में लागू कर रहे हैं, कश्मीर में नहीं कर रहे।
बिल्कुल नहीं, हम बिल्कुल तैयार हैं कि जो भी रीजन्स हैं, जो फार फ्लंग रीजन्स हैं, देखिए गुरेज़ वैली हमारी है, गुरेज़ की पॉपुलेशन है तीस से चालीस हज़ार लोग।
आप क्या कर सकते हैं गुरेज वैली को? हमने कहा कि उनको वहाँ एम्पावर कीजिए गुरेज वैली के अंदर। गुरेज के आदमी को मामूली चीज़ों के लिए श्रीनगर नहीं आना चाहिए। आपका उरी की बात की आपने, उरी तो पहली बात यह है कि उरी और कश्मीर का जो बाकी इलाका है उसके बीच में न माउंटेन पास है, न उसके बीच में छः महीने बंद रहता है। वो एक twenty four seven three sixty five degree connectivity वाला एरिया है। उसके बावजूद हम मानते हैं उरी वाले दूर हैं, उनके District ऑफिस को ज़्यादा Power दे दीजिए, उनके वहाँ पे फंड्स की ऐसी करिए कि जहाँ पे उनको परेशानी ना हो, उनको हॉस्पिटल की फैसिलिटी दीजिए दीजिए उनको वहाँ पे बोर्डिंग स्कूल्स दे दीजिए ताकि उन लोगों को परेशानियाँ कम हो। इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए।
शाह फैसल साहब, मेरा देखिए, मेरा मेरी मेरी मेरा सवाल ये है कि यही सब चीज़ें आप Jammu डिवीज़न के लिए भी तो बोलिए ना। आप यहाँ पे फाइव रीजन्स की थ्योरी क्यों अप्लाई कर रहे हैं?
हमने बराबर वही बात की। देखिए यहाँ पे आपका बनी बशोली है, बहुत दूर है, बहुत दूर है।
एम्पावरमेंट की बात करिए, लेकिन अलग से region region between the regions की थ्योरी पर आप चल रहे हैं।
नहीं, हम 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 ज्योग्राफी की बात कर रहे हैं।
जी।
मुझे नहीं लगता है कि ये इसमें कोई प्रॉब्लम होनी चाहिए, बिकॉज आपको सौ रुपये देने हैं, तीस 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 रुपये आप तब भी देते हैं तीन रीजन्स को, तीन इलाकों के लोगों को। आज हम ये कहते हैं कि ये जो फाइल है ये उनकी जो डिमांड है, बात डिमांड की लोग क्या चाहते हैं। देखिए आप और मैं तो कहें सबको जी दिल्ली भेजो जी, सब दिल्ली अपनी फाइलें भेजेंगे वो ठीक रहेगा। हमें देखना है कि लोगों की मुश्किलात कैसे। एक काला कोट का आदमी वहाँ से पहले आता है, समर में आता है यहाँ पे, विंटर में उसको आप यहाँ से जाके कश्मीर
कश्मीर के लोगों की कश्मीर के मौजूदा पॉलिटिकल सेटअप से कोई शिकायत नहीं है, क्या आप ये कहना चाह रहे हैं?
कश्मीर की जो ज्योग्राफी है, देखिए कश्मीर एक वादी है, कश्मीर एक वैली है जिसमें आपको कुछ एरियाज़ हैं जो तीन सौ पैंसठ दिन आपके पास जुड़े नहीं रहते हैं, उन इलाकों को आप एम्पावर कीजिए। Jammu का टेरिटोरियल एरिया बहुत बड़ा है, Jammu कोई छोटा इलाका नहीं है। आप देखिए ज़मीनी एतबार से Jammu is a very big region. यहाँ आपके बनी बशोली के लोग हैं, यहाँ आपके अखनूर आरसपुरा के लोग तो पास ही यहाँ पे हैं, वो तो आ सकते हैं Jammu, लेकिन आपके जो फार फ्लंग कठुआ के लोग हैं, रियासी के अंदर वाले लोग हैं और आपके उधमपुर के लोग हैं, मैं कह रहा हूँ उनको क्यों आप सेक्रेटेरिएट फोर्स करते हो लाने के लिए, उनको वहाँ पे फैसिलिटीज़ करें।
ये आप मानते हैं, ये आप मानते हैं जन पॉपुलेशन के हिसाब से, एरिया के हिसाब से Jammu बड़ा रीजन है, लेकिन एक ऐसा ऐसा एक गांठ बांध दी गई, सीटें कम है, एरिया ज़्यादा है, पॉपुलेशन ज़्यादा है, दिक्कतें ज़्यादा हैं, लेकिन यहाँ की सीटें कम रखी गई और वहाँ की ज़्यादा रखी गई, तो वो जस्टिस हुआ है।
देखिए महाराजा ने जिस तरह से इस रियासत को सोचा, जो उसका एक अपना विजन था, पहले तो हमें अप्रिशिएट करना चाहिए कि महाराजा ने कहा कि ये तीनों रीजन, सारे रीजन्स एक साथ होने चाहिए, नंबर वन। नंबर सेकंड, जिस तरह से डिलिमिटेशन हुआ, ये डिलिमिटेशन कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो बार बार हो जाएगी। हमारे संविधान में लिखा है कि डिलिमिटेशन का अपना एक प्रोसेस है, 2025 तक डिलिमिटेशन तक बैन है, उसके बाद लोगों को सुना जाएगा, डिलिमिटेशन कमीशन बनेगा, एक जुडिशल कमीशन बनता है। जिस तरह से संवैधानिक प्रिंसिपल्स को फॉलो करके आपको कल जहाँ पे लगता है कि ह्यूमैनिटी के एतबार से, राइट्स के एतबार से कुछ कर सकते हैं, वो डिलिमिटेशन फैसला करेगा।
जैसा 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 अभी जैसा अभी आपको लग रहा है कि यहाँ बड़ा पिछड़ापन है, एरिया ज़्यादा है, पॉपुलेशन ज़्यादा है, लोगों के साथ न्याय नहीं हो रहा, उनको डिलीवर नहीं हो पा रहा, एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम जो है डिलीवर डिलीवर नहीं हो पा रहा, तो उसी को देखते हुए ही क्या आ, आप और आपकी पार्टी कल को ये आवाज़ भी उठाई उठाएगी कि Jammu की सीटें बढ़ाई जाए, चूँकि Jammu का एरिया ज़्यादा है, यहाँ की पॉपुलेशन ज़्यादा है, डोडा, किश्त किश्तवाड़, पुंछ, राजौरी, रामबन, इस इस यहाँ के इलाकों की सीटें बढ़ाई जाए।
आप और मेरा फैसला, आपकी और मेरी बात। देखिए, अगर आप पूरी दुनिया में देखेंगे, ये डिलिमिटेशन सिर्फ Jammu कश्मीर में नहीं होता है। मैंने अमेरिका में डिलिमिटेशन कमीशन का काम देखा है। हमने ये देखा कि जब डिलिमिटेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंसीज होती है, वो पॉपुलेशन, जोग्राफिकल डिस्टेंस, डेवलपमेंट का स्टेटस, जोग्राफिकल बैरियर्स, बहुत सारी चीज़ें देख के होता है। अगर आप कहते हैं आज Jammu में कॉन्स्टिट्यूएंसीज़ की डिमांड है, इसी तरह से कश्मीर में भी कॉन्स्टिट्यूएंसीज़ की डिमांड है। पिछले 25 साल में पॉपुलेशन बहुत बड़ी है। पॉपुलेशन बढ़ने की वजह से हर जगह लोग चाहते हैं, उनकी एस्पिरेशन बढ़ी है कि आपने कहीं पे तीस हज़ार की कॉन्स्टिट्यूएंसी रखी है, कहीं पे आपने डेढ़ लाख की कॉन्स्टिट्यूएंसी रखी है। ये जब डिलिमिटेशन कमीशन आएगा, देखिए ये कॉन्स्टिट्यूशनल प्रिंसिपल है, उसको आप जब तक आप उसको ट्रांसपेरेंटली करेंगे,
देखिए, दिक्कत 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 जो है वो ये नहीं है कि कश्मीर को ज़्यादा क्यों दिया और Jammu को कम क्यों दिया। दिक्कत ये है सिर्फ कश्मीर सेंट्रिक पॉलिटिक्स के इर्द गिर्द जो है वो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ की, पीडी की, PDP की भी, नेशनल कॉन्फ्रेंस की, और जहाँ तक अभी हमारी चर्चा हुई है वो मुझे लग रहा है कि अभी आपकी पॉलिटिक्स और आपका जो विजन है वो भी कश्मीर सेंट्रिक उभर कर सामने आ रहा है।
ये शायद आपको लग नहीं, हम Jammu आए हैं इसलिए ताकि हम अपनी पॉलिटिक्स को बैलेंस करें।
इक्वल बैलेंस की बात नहीं हो पा रही। नहीं, ये देखिए, ये तो साफ दिखा, आप कह रहे हैं कि कश्मीर में जो एरियाज फारफ्लंग है उनको एम्पावर किया जाए, Jammu में रीजन खड़े किए जाएं।
यहाँ भी एम्पावर, यहाँ पे भी एम्पावर करें आप।
जी।
अगर आपको ये लगता है कि पुंछ के डीसी ऑफिस में आपको डीसी की एम्पावरमेंट से मसला हल हो जाएगा, आप कीजिए। लेकिन जो ढाई सौ किलोमीटर का डिस्टेंस है Jammu और श्रीनगर इसके बीच में, राजौरी के बीच में, उसके बारे में आप क्या कहेंगे? देखिए, अगर मुझे स्वाभिमान क्या स्वाभिमान की क्या बोलते हैं इसको, ऑनर की या प्राइड की या कश्मीरी आइडेंटिटी की पॉलिटिक्स करनी होती, हम लोग आज Jammu में नहीं होते, हमें यहाँ प्यार नहीं मिलता। हम Jammu आए हैं जनाब वाला इसलिए कहने के लिए कि हमारी पॉलिटिक्स कोई रीजनल पॉलिटिक्स नहीं है। Jammu का डोगरा हमारा भाई है, उसके राइट्स की रखवाली करना हमारी ज़िम्मेदारी है। और आप देखेंगे हम इस स्टेट में ऐसे इंस्टीट्यूशंस क्रिएट करेंगे कि Jammu में जो सेंस ऑफ डिसएम्पावरमेंट आज है, उनको लगता है उनके साथ नाइंसाफ़ी होती है, वो हम ख़त्म करेंगे।
अभी ये भी कुछ पॉलिटिकल पार्टीज़, खास करके नेशनल कॉन्फ्रेंस, PDP, ये भी कह रही है कि शाह फैज़ल जो हैं वो स्पॉन्सर्ड हैं।
देखिए, यहाँ पे तो हर कोई स्पॉन्सर्ड है। अगर आप हक की बात करेंगे कि जो लोग पिछले सत्तर साल से यहाँ पे काम चला रहे हैं वो तो दिल्ली की शह पे ही चल रहे हैं। अगर हमने उनके साथ ज्वाइन किया होता तो फिर बड़ी अच्छी बात थी।
आज हमने अपनी पॉलिटिक्स की जो एक चैलेंजिंग पॉलिटिक्स है हमारे लिए, नई आवाज़ों को दबाने की हमेशा कोशिश की जाती है, लेकिन हमारी नज़र एग्जिस्टिंग पार्टीज़ पे नहीं है, हमारी नज़र हमारे फ्यूचर पे है। हम यहाँ इलेक्शन लड़ने आए होते तो पार्लियामेंट में कूद जाते, बोलते जल्दबाजी है। हम यहाँ इस रियासत की तकदीर बदलने के लिए चाहते हैं और चाहते हैं कि आज हमारे बीच में जो डिविजन्स किए गए हम उन डिविजन्स को ख़त्म करने के लिए आए हैं। हमें आप कुछ भी कहिए, गालियाँ दे दीजिए, धक्के मारिए, हमें आप परेशान कीजिए, मगर हमारा कन्विक्शन आप देखेंगे वो ख़त्म नहीं हो सकता।
मेरा पहला सवाल यही था कि आपके पास अलग फार्मूला, अलग विजन क्या है? और सीधा आपने बोला कि हम Jammu में पांच रीजन्स की बात कर रहे हैं, कश्मीर में एम्पावरमेंट की बात कर रहे हैं।
हम कश्मीर और Jammu को बिल्कुल अलग नहीं मानते हैं। हम मानते हैं कि Jammu के जो रीजनल डिमांड्स हैं वो रीजनल डिमांड्स Jammu की इंटरेस्ट्स के अगेंस्ट नहीं हैं। हम मानते हैं कि Jammu एज ए डिवीज़न को डेवलप करना ज़रूरी है। Jammu के आज शख्स को आज प्रॉब्लम होती है कि देखिए जी, कश्मीर जब पीएससी जब होता है, Jammu एंड कश्मीर का जो Public सर्विस कमीशन है, उसमें जी हमारे साथ ज़्यादतियाँ होती हैं। हमने कहा हम Jammu एंड कश्मीर पीएससी के जो मेंबर्स की अपॉइंटमेंट है उसको हम बाईपार्टिजन करेंगे, उसमें एक जुडिशल प्रोसेस लाएंगे, नेता को उससे बाहर कर दीजिए, आपके दो लोग रहेंगे, कश्मीर के दो लोग रहेंगे, लद्दाख के दो लोग रहेंगे, वो फैसला करेंगे कि कैसे होता है और एक ट्रांसपेरेंसी का रजीम आएगा। देखिए जो नाइंसाफ़ियाँ आज तक हुई हैं उन नाइंसाफ़ियों को रिवर्स करना हमारा काम है। हम नौकरियां छोड़ के, मैं आप बार बार कहता हूँ, यहाँ पे आए हैं, हम कुर्सी लेने के लिए यहाँ पे नहीं आए हैं। हम एक नए विजन लेके इंशाअल्लाह लोगों को ओन करेंगे। कश्मीरी और Jammu के बीच की जो दूरियां हैं उनको हम ख़त्म करेंगे।
वैसे साहब, अभी जैसा लोकसभा चुनाव की तैयारी चल रही है, कैंपेनिंग चल रही है, कई सारे पॉलिटिकल स्लोगन्स दिए जा रहे हैं, PDP जिस तरह की पॉलिटिक्स कर रही है, नेशनल कॉन्फ्रेंस जिस तरह की पॉलिटिक्स कर रही है, अभी उमर अब्दुल्ला ने कहा कि हम तो वापस प्रधानमंत्री और सदर रियासत वापस लाएंगे।
देखिए, हमारे लिए ये ज़रूरी है कि गाली गलोच की जो सियासत इस वक्त चल रही है, कोई खुद को क्या कह रहा, कुछ हमें ऐसे सपने दिखाए जा रहे हैं जो फिर अगले इलेक्शन के दूसरे दिन बाद लोगों को फिर याद नहीं रहता है। मेरा मानना है कि हमारी जो परेशानियां इस वक्त अवाम की हैं, पॉलिटिक्स उन पे होनी चाहिए। यहाँ पे आपने आज तक रास्ता नहीं दे पाए हैं, आप Jammu डोडा को कनेक्ट नहीं कर पाए हैं, आप कश्मीर और मुगल Road के ज़रिए एक टनल नहीं दे पाए हैं, आप लद्दाखियों को अभी तक आपने ट्रांसमिशन लाइन नहीं दी है, वहाँ आप एक यूनिवर्सिटी नहीं दे पाए हो, आपके Jammu के गांधीनगर में आज भी शाम के बाद अल्ट्रासाउंड नहीं हो पाता है छः बजे के बाद, आपका बच्चा यहाँ से उसको चंडीगढ़ जाना पड़ता है जॉब्स के लिए।
नहीं, क्या क्या आपको लगता है ये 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 मिसगाइड किया जा रहा है दोबारा से कि हम दोबारा प्रधानमंत्री बनाएंगे, दोबारा सदर रियासत बनाएंगे, हम यहाँ पे अटोनमी देंगे, इस तरह के स्लोगन्स?
इन इश्यूज़ पे बात नहीं होती। मेरा पॉइंट देखिए, बात यह है कि जिन लोगों ने इस रियासत की जो कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन है उसको तबाह किया पिछले सत्तर साल में, जब हम उनसे ऐसी बातें सुनते हैं तो थोड़ा हैरानगी होती है।
No doubt Jammu state of Jammu and Kashmir और यूनियन ऑफ इंडिया के बीच की जो रिलेशनशिप है, जो कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन है, उसके बारे में बहुत कुछ करने की ज़रूरत है। मगर वो तब पॉसिबल हो जाएगा जब हम दयानतदारी से दिल्ली और श्रीनगर, दिल्ली और जम्मू को एंगेज करेंगे। बयानबाजी से मुझे लगता है कोई ज़्यादा फ़ायदा यहाँ पे होने वाला है नहीं।
अभी हम देख रहे हैं और उस पर मैं आपका एक पर्सनल रिएक्शन चाहूँगा। कश्मीर की सियासत में अब तक देखा गया है कि without the blessing of the separatist leaders वहाँ थोड़ा सर्वाइव करना बहुत मुश्किल हो जाता है। और यही हम देख रहे हैं कि अभी अलगाववादियों की भाषा भी बोली जा रही है, इवन Pakistan, प्रो Pakistan और Pakistan को फेवर करते हुए भाषा बोली जा रही है। What do you think and how do you feel separatist को उनकी सुरक्षा वापस लेना, जमात इस्लामी को बैन करना, ये सारे डेवलपमेंट्स को आप कैसे देखते हैं?
देखिए, पहली बात
और क्या आपको भी लगता है कि सेपरेटिस्ट का भी एक रोल है कहीं?
पहली बात तो यह है कि अगर सेपरेटिस्ट की बेसिस पे इलेक्शन लड़े जाते तो फिर आज जब सेपरेटिस्ट को सबको जेल में डाला गया है तो फिर हम कहते फिर वहाँ पे सब कुछ ठीक हो जाना चाहिए था। इशू ये है, हमें रियलाइज़ करना है कि कश्मीर की अपनी प्रॉब्लम है, जम्मू की अपनी प्रॉब्लम है, लद्दाख की अपनी प्रॉब्लम है। जब आप पॉलिटिकल फ्रीडम्स की बात करते हैं, जब आप डेमोक्रेसी की बात, देखिए संविधान डेमोक्रेसी की बात करता है, हम सबको बोलते हैं we are a largest democracy of the world. उसके बाद आप वहाँ जाते हैं, नहीं जी हम आपको बात नहीं करने देंगे बिकॉज हम आपकी बात से एग्री नहीं करते हैं, हम आपको अपनी कैंपेन नहीं चलाने देंगे। मैं कहता हूँ अगर कोई बाइकआउट कैंपेन भी चलाता है, एक डेमोक्रेसी में उसको राइट दे दो, वो लोगों को कहे आप वोट नहीं डालो, हम लोगों को कहेंगे हम आप वोट डालो, फिर देखते हैं जमहूरियत में।
मतलब खुले खुलेआम छूट दी जाए लोगों को बरगलाने की, लोगों को भड़काने की।
मैं कहता हूँ डेमोक्रेसी की एसेंस क्या है जी, वेस्टर्न डेमोक्रेसीज को अब देखिए
नहीं, डेमोक्रेसी, देखिए डेमोक्रेसी का जहाँ तक हम भी मतलब समझते हैं, डेमोक्रेसी इज़ द प्रोसेस कि आपको एक राइट है अच्छे तरीके से, सोबर तरीके से अपनी बात रखने का, ना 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 कि आप खुलेआम जो है वो गलत करें, खुलेआम गलत करें।
तो सोबर तरीके से ही रखिए, नहीं सोबर तरीके से रखिए। देखिए मैं देखिए मुझे डेमोक्रेसी ने फ्रीडम दी है,
Democracy, freedom of expression and speech in the right way, not in the wrong way.
मैं कहता हूँ मुझे फ्रीडम दी है डेमोक्रेसी ने, मैं यहाँ से भी कहता हूँ और श्रीनगर जाके भी कहता हूँ कि वोट देना सबसे बड़ा आपकी कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी है, आपको देना चाहिए।
Exactly exactly.
दूसरा शख्स कहता है कि वोट देना आपको ज़रूरी नहीं है, आप वोट से दूर रहिए। मेरा मानना है कि एक रियल डेमोक्रेसी में दोनों लोग, जब तक वो आपको दबाव नहीं डालता है, आप पे वायलेंस नहीं करता है, आपको कहता है, आपकी लॉजिक देता अपनी तरफ से, मैं कहता हूँ मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप अपना चलाओ, मैं लोगों को कहूँगा वोट दो, आप कहो वोट नहीं दो।
नहीं, नेशन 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 एक खुले तौर पर भी तो ऐसे लोगों को छोड़ा नहीं जा सकता ना, जो हालात ख़राब करने वाले हैं, जो हालात को भड़काने वाले हैं, जो सब।
एक डेमोक्रेसी में दोनों चीज़ें चलनी चाहिए। मैं आइडियाज़ की बात कर रहा हूँ, एक ट्रू डेमोक्रेसी में आइडियाज़ की फ्रीडम होती है।
जी बिल्कुल।
कॉन्स्टिट्यूशन में क्यों ये चीज़ें रखी गई, जो हमारे पूर्वज थे, जो हमारी जो फाउंडिंग फादर्स थे, या जो जिन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन के क्रिएट किया, उस कॉन्स्टिट्यूशन में क्यों क्यों उन्होंने रखी ऐसी चीज़ें, उनका विजन क्या था। आज हम पता नहीं क्यों हमें लगता है कि दूसरों की फ्रीडम्स छीन के हम यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म बना सकते हैं, वो गलत है।
मैं एक इसका इसका एक, एक इसका एक एग्जांपल देते हुए आपको बताता हूँ।
Freedom of expression and speech in the right way, not in the wrong way. अब मान लीजिए कोई शख्स किसी मोहतरमा के साथ छेड़छाड़ करता है तो हम उसको मान लें कि उसको तो एक्सप्रेशन एंड स्पीच का अधिकार है तो इसलिए वो जो चाहे जो चाहे करे।
वो नहीं वो नहीं है, बिल्कुल नहीं है।
तो उसी सेंस में मैं बोल रहा हूँ ना, मैं उसी सेंस में बोल रहा हूँ कि देश के खिलाफ, राष्ट्र के खिलाफ खुलेआम किसी को भी खुली छूट नहीं दी जा सकती बोलने की, भड़काने की।
देखिए, बिल्कुल नहीं। कॉन्स्टिट्यूशन जहाँ पे फ्रीडम ऑफ स्पीच की बात करता है, वहीं पे वो रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस की भी बात करता है कि अगर आप दो लोगों के बीच में एनिमोसिटी बढ़ाते हो, अगर आप दो कंट्रीज़ के बीच में दुश्मनी बढ़ाते हो, अगर आप किसी को डिफेम करते हो, अगर आप किसी के खिलाफ वायलेंस करते हो, फिर आपकी फ्रीडम ऑफ स्पीच पे आपको कानून आपके खिलाफ कार्रवाई कर सकता है।
एग्जैक्टली उसी
हमने कहा अगर कोई नॉन वायलेंटली चाहे, वो बोलेगा मैं पोस्टर चिपकाऊंगा, लोगों को कहूँगा वोट देना आपके लिए गलत है बिकॉज ये ये मेरे रीजंस हैं। मैंने कहा मैं उसके साइड में एक पोस्टर चिपकाऊंगा, मैं बोलूँगा वोट देना ठीक है बिकॉज आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ऐसे सरकारें बनती है और हमारे जो सिटीजन्स के राइट्स होते हैं उनकी प्रोटेक्शन होती है।
बिल्कुल
एक रियल डेमोक्रेसी में ये दोनों पोस्टर चिपकने चाहिए।
नहीं, ये तो बिल्कुल एग्जैक्टली ये तो एक सीधा सीधा सादा तरीका हो गया ना, लेकिन सीधा लोगों को भड़काना, लोगों से दंगे करवाना और इस तरह के हालात क्रिएट करना।
हम पहले इतना तो करने दें, हम पहले इतना तो करने दें। अगर आप कश्मीर में इतना करने देंगे, आप देखेंगे कश्मीर में डेमोक्रेसी एक रियल।
चलिए, ये प्रिसाइसली प्रिसाइसली सेपरेटिस्ट को आप कैसे देखते हैं?
मैं डेमोक्रेसी का बिलीव करने वाला आदमी हूँ। हम जी इलेक्शन लड़ रहे हैं।
और वो बिलीव नहीं करते डेमोक्रेसी में।
देखिए जी, हम इलेक्शन लड़ने वाले लोग हैं। हम बिलीव करते हैं कि नॉन वायलेंटली इलेक्टोरल पॉलिटिक्स के थ्रू चेंज आ सकती है। और जब हम डेमोक्रेसी पे बिलीव करते हैं तो हम ये भी बिलीव करते हैं कि जो लोग हमसे एग्री नहीं करते, जो लोग हमारा क्रिटिसाइज़ करते हैं, जो कहते हैं कि नहीं जी आपका मेथड गलत है, हम कहते हैं you have every right to say जो आप कह रहे हैं। मेरी डेमोक्रेसी का सबसे बड़ा टेस्ट ये है कि मैं आपको आपकी बात कहने दूँ। इसीलिए सेपरेटिस्ट्स की जहाँ तक बात आती है, उनका अपना एक कॉन्स्टिट्यूएंसी वहाँ पे है, वो पिछले सत्तर साल से वहाँ कोई बात कह रहे हैं। हमारी जिम्मेदारी है एज अ स्टेट कि हम उन तक रीच आउट करें, उनके साथ बात करें, उनकी बात सुनें और उसके बाद एक पॉलिटिकल इशू, एक पॉलिटिकल प्रोसेस के ज़रिए उसको हल करने की कोशिश करें। अगर आप कश्मीर की बात करते हैं, हमें जम्मू की भी बात करनी है, हमें लद्दाख की भी बात करनी है, हमें कश्मीरी पंडित की भी बात करनी है, तब यहाँ कुछ हो सकता है।
ठीक है, ये थोड़ा हम फिर कभी आपसे समय लेंगे। और जब जैसा आप बोल रहे हैं कि पॉलिटिकल इशू है, पॉलिटिकल इशू सिर्फ कश्मीर से आवाज़ उठती है, जम्मू से कभी आवाज़ नहीं उठती कि जम्मू कश्मीर पॉलिटिकल इशू है। लद्दाख कभी नहीं मानता कि जम्मू कश्मीर पॉलिटिकल इशू है। कुछ सेगमेंट ऑफ एरिया जो है वो कहता है कि ये पॉलिटिकल इशू, बिल्कुल नहीं।
ये तीनों रियलिटीज़ हैं। जब जम्मू वाला कहता है कि हम नहीं हैं,
चलिए, मैं मैं एक अंतिम सवाल ये कि शाह फैज़ल अभी नए नए आइडियाज़ की बात कर रहे हैं, लेकिन कुछ चीज़ें शाह फैज़ल के साथ टैग के तौर पर हैं। केजरीवाल आपके रोल मॉडल हैं, इमरान खान आपके रोल मॉडल हैं। भारत को जब आप आईएएस पर की पोस्ट पर आप काम करते हैं तो हिंदुस्तान को आप रेपिस्तान बताते हैं, तो इससे कैसे बाहर आएंगे आप?
पहली बात तो ये है कि जब रेपिस्तान की बात आई थी, वो Pakistan में एक रेप हुआ था एक छोटी बच्ची का, India में हुआ था, आपके बांग्लादेश में हुआ था, मैं खुद अमेरिका में था। हमने पूरे साउथ एशिया के बारे में बात की कि ये सारे साउथ एशियन कंट्रीज़ हैं, इनको पता नहीं क्या हुआ है कि यहाँ एक रेप का कल्चर बना है, उसको लोगों ने ट्विस्ट किया, उसको रेपिस्तान बनाया, नंबर वन। नंबर सेकंड, हमने जब यहाँ पे बात की कि नया क्या कर रहे हैं हम, हम क्या पुरानी सियासत करने वाले हैं, क्या हम यहाँ पे जो टैग्स जिनकी आप बात करते हैं उन टैग्स का क्या होगा। हम ये कह रहे हैं कि वक्त की बात है, हमने अभी शुरुआत की है, हमें जुमा जुमा आठ दिन हुए हैं, हमें आप वक्त दे दीजिए और आप देखिए जब हम भाईचारे की बात नहीं करेंगे और उस पर रियली चलेंगे नहीं उस रास्ते पे।
मेरा मेरा सवाल इसलिए था क्योंकि कई बार इंसान पुरानी गलतियां करता है और वो आगे उसको आगे चलकर भुगतनी पड़ती है, उसको फेस करनी पड़ती है। मेरा सवाल इसलिए था कि आप, आप, आपकी कुछ ऐसे लगातार ट्वीट्स जो हैं वो बहुत कंट्रोवर्शियल रहे हैं।
कंट्रोवर्शियल नहीं है। देखिए, इमरान खान और केजरीवाल की आप बात करेंगे, इन दो लोगों को मैं कैसे देखता हूँ। एक ने एक ऐसे कंट्री को संभाला है जो पिछले सत्तर साल से संभाल ही नहीं रहा, जिस कंट्री में परेशानियां हैं, ये आदमी आता है, अपना करियर छोड़ता है, फेल हो जाता है, बार बार इलेक्शन हारता है, जमानत जब्त हो जाती है।
ये, ये भी ओपन फैक्ट है, वो पूरी तरह से आर्मी और आईएसआई स्पॉन्सर्ड है, पूरी तरह से उसकी बैकअप है, एक पोस्टर बॉय के तौर पर है इमरान खान।
मैं उसकी लाइफ, मैं उसकी लाइफ, लाइफ, हम उसकी लाइफ स्टोरी की बात करेंगे, लाइफ स्टोरी की।
आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं उनसे? जी,
एक बंदे की जमानत जब्त हो जाती है, उसके बाद वो बाईस साल तक स्ट्रगल करता है, उसके बाद जीतता है। अरविंद केजरीवाल किसी पॉलिटिकल background से,
not, not without the backup of army and ISI.
मेरे लिए एक शख्स की स्टोरी की इंपॉर्टेंस है। एक मैं स्टोरी इमरान खान को एज अ स्टोरी मैं इंस्पायर होता हूँ।
तो स्टोरी से मुल्क नहीं चलते ना। अब इमरान खान व्यक्तिगत तौर पर बहुत अच्छे हो सकते हैं, लेकिन
देखिए जी, अरविंद केजरीवाल है, उसकी अपनी एक स्टोरी है, किसी पॉलिटिकल बैकग्राउंड से नहीं आता, उसके पास पैसे नहीं है, हारता है, बहुत सालों तक चलता है, अकेले चलता है। सब लोग कहते हैं हार जाओगे, बाकी पार्टीज में जाओ, आदमी इतने सालों चल के एक दिन कामयाब हो जाता है। मैं अब मेरे लिए नहीं, मैं कहता हूँ मेरे
वो किसके कंधों पर सर पाँव रखकर कामयाब हो गया वो आप भी जानते हैं, पूरी दुनिया जानती है।
उनकी आपको क, आपको कंधे दिखते हैं, बिल्कुल नहीं, आपको कंधे देखते हैं दूसरे के, मुझे केजरीवाल के पाँव देखते हैं, आपको इमरान खान के पीछे के हाथ देखते हैं, मुझे उसकी बातें दिखती हैं, उसकी आंखें दिखती हैं।
तो क्या, क्या आप भी इस तरह की पॉलिटिक्स में बिलीव करते हैं क्या? जी।
हमें अपने बच्चों के लिए रोल मॉडल्स चाहिए, आपको अपने बच्चों के लिए रोल मॉडल्स चाहिए। बिलीव मेरा कीजिए, आपकी साउथ एशियन सियासत में ये दो लोग बड़े क्रिटिकल लोग हैं जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में कुछ करने की ठानी और कुछ करके दिखाया। मैं बार बार ये कहता हूँ कि ये जिस भी देश से आते हैं, इनकी जो भी पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज़ हैं, इनकी स्टोरीज सारी दुनिया के लिए इंस्पायरिंग है, सारी दुनिया के बच्चों के लिए इंस्पायरिंग है।
तो क्या इनकी स्टोरी, इंस्पायरिंग स्टोरी के कुछ फैक्ट्स आप अपने पॉलिटिक्स में भी इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करेंगे क्या, या व्यक्तिगत तौर पर आप इंस्पायर हैं तो वहाँ तक ठीक है?
हम खुद यहाँ व्यक्तिगत तौर से हम यहाँ पे लंबी लड़ाई के लिए आए हैं। हम बिलीव करते हैं कि हम यहाँ पे फेल हो सकते हैं, हमें गालियाँ पड़ सकती हैं, हमें लोग मार सकते हैं, हमारी जानों पे बना सकती है, मगर हम अपने आइडिया को, अपने कन्विक्शन को, लोगों के प्रति जो हमारी संभावना, जो हमारी सेंसिटिविटीज़ हैं और जो हमारा सेंटिमेंट है उसको हम कभी ख़त्म नहीं करेंगे।
चलिए, hope for the best.
Thank you.
उम्मीद की जाए आप जिन ऑप्शंस और पॉलिसीज़ के साथ एक अल्टरनेट एजेंडा के तौर पर या एक अल्टरनेटिव के तौर पर उभरने की कोशिश और पॉलिसी लेकर आए हैं, उसमें आप कामयाब हों और बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you. Thank you.
और आज के इस कार्यक्रम में इतना ही, इसी के साथ इजाज़त चाहेंगे। नमस्कार।
Sher Kashmir Public Higher Secondary School, Badi Brahmana, Jammu. Recognized by J&K government and affiliated with J&K Board of School Education. Ideal situated in pollution-free environment. Admission open for all the classes from nursery to 12th class. Medical, non-medical, physics, chemistry and biolab, games and sports and cultural activity, smart classes, well qualified and experienced staff, computer classes. All the school building has been covered under CCTV camera. For admission, contact Sher Kashmir Public Higher Secondary School, Badi Brahmana, Jammu. Phone number 9858 190820, 9858 912145, 979 6621622, 01923 222 883.
For advertisements in Channel 1, please contact on 700 644 869.